Hey guys welcome to the Android Guide channel and आज के इस वीडियो में मैं आपको Vivo Y36 5G को कंपेयर करने वाला हूं Realme 10 Pro 5G के साथ। और मैं आपको बताने वाला हूं कि इन दोनों स्मार्टफोन्स में क्या क्या डिफरेंसेस एंड सिमिलैरिटीज़ हैं। और मैं इन दोनों फ़ोन्स को इसलिए कंपेयर कर रहा हूं क्योंकि इन दोनों फ़ोन में आपको टू थाउजेंड रुपीज़ का जो आपको प्राइस डिफरेंस देखने को मिलेगा, लेकिन इस प्राइस डिफरेंस में आपको बहुत कुछ जो अपग्रेड देखने को मिलेंगे। सो, अगर आप कंफ्यूज है कि इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आपको परचेज करना चाहिए तो आपका आज ये कंफ्यूजन जो है मैं क्लियर कर दूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा फ़ोन आपको पिक करना चाहिए वीडियो के एंड में। बट उससे पहले अगर आपने मेरी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो आप मेरी चैनल को Subscribe कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तब आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं Vivo Y36 5G से। तो इस स्मार्टफोन में आपको 6.64 इंच का full HD plus 2.5D curve glass display के साथ आता है। वहीं आपको Realme 10 Pro 5G में आपको जो है वो 6.72 इंच का IPS LCD full HD plus display दिया गया है। रिफ्रेश रेट पे आते हैं तो Vivo Y36 में 90 हर्ट्ज का refresh rate and Realme 10 Pro 5G में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट का ऑप्शन दिया गया है। प्रोसेसर पे आते हैं तो Vivo Y36 में स्नैपड्रैगन 680 वाला 5G चिपसेट मिलता है एंड Realme 10 Pro 5G में स्नैपड्रैगन 695 का। दोनों ही में आपको एट जी बी रैम मिलता है, लेकिन Vivo Y36 में एट जी बी रैम के साथ two fifty six G B ROM मिलता है एंड वहीं आपको Realme 10 Pro 5G में eight G B RAM and one twenty eight G B ROM का मैक्सिमम सपोर्ट दिया गया है। दोनों ही में आपको फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी दिया गया है एंड चार्जर में आपको Vivo Y36 में फोर्टी फोर वाट का and Realme 10 Pro 5G में थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। Vivo Y36 में 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल का बुके एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस दिया गया है एंड Realme 10 Pro 5G में 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा। दोनों ही में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरे का ऑप्शन दिया गया है एंड Vivo Y36 में फनटच OS 13 का and Realme 10 Pro Plus 5G में आपको Realme UI 4.0 का सपोर्ट दिया गया है। दोनों ही में Android 13 मिल जाता है एंड 5G नेटवर्क का सपोर्ट दोनों ही में है एंड यहाँ पे दोनों ही फोन्स में डुअल बैंड वाईफाई का भी जो है वो ऑप्शन अवेलेबल है एंड ब्लूटूथ वर्जन जो है वो आप Vivo Y36 में Bluetooth 5.0 and Realme 10 Pro 5G में ब्लूटूथ 5.1। चार्जिंग के लिए USB टाइप सी का ऑप्शन दिया गया है इसमें एंड NFC का सपोर्ट आपको इसमें मिल जाता है एंड Vivo Y36 5G में IP54 का वाटर रेजिस्टेंट का ऑप्शन अवेलेबल है एंड वहीं आपको Realme 10 Pro 5G में ये चीज़ मेंशन नहीं है। Vivo Y36 में आपको टू कलर ऑप्शन मिलते हैं एंड Realme 10 Pro 5G में three colour. Side mounted fingerprint scanner दोनों ही फोन्स में अवेलेबल है एंड जो प्राइस है वो Vivo Y36 5G का प्राइस है sixteen thousand triple nine And Realme 10 Pro 5G का प्राइस है eighteen thousand triple nine. So guys, यहाँ पे टू थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस डिफरेंस के साथ यहाँ पे ये दोनों फ़ोन जो है वो अवेलेबल है इंडियन मार्केट में। लेकिन जो मेन की डिफरेंस है वो क्या है वो मैं आपको बता दूँ। चार पांच की डिफरेंस है इन दोनों फ़ोन को डिफ्रेंशिएट करने के लिए। तो यहाँ पे Vivo Y36 and Realme 10 Pro 5G में आपको सबसे पहले डिस्प्ले में डिफरेंस बताते हैं। तो Vivo Y36 में आपको 6.64 इंच का full H D plus I P S L C D screen मिलता है, 2.5D का कर्व ग्लास मिल जाएगा आपको इसमें। और वहीं अगर Realme 10 Pro 5G पे आते हैं तो इसमें आपको 6.72 इंच का full H D plus AMOLED display दिया गया है। ये हो गया फर्स्ट डिफरेंस। रिफ्रेश रेट पे आते हैं तो Vivo Y36 में आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिलता है एंड वहीं आपको Realme 10 Pro 5G में 120 हर्ट्ज का। ये हो गया दूसरा डिफरेंस। तीसरा डिफरेंस है चिपसेट में। Vivo Y36 में आपको स्नैपड्रैगन 680 वाला चिपसेट दिया गया है, 5G चिपसेट, और वहीं आपको Realme 10 Pro 5G में आपको स्नैपड्रैगन 695 वाला चिपसेट का ऑप्शन दिया गया है। दोनों ही 5G रेडी हैं। चौथा डिफरेंस है चार्जिंग में। Vivo Y36 में आपको 44 वाट का and Realme 10 Pro 5G जो है इसमें आपको 33 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। और जो लास्ट डिफरेंस है वो है इसके कैमरे में। कैमरा जो है वो आपको Vivo Y36 का कैमरा जो है वो आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल का बुक एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस। और वहीं अगर देखा जाए Realme 10 Pro 5G में तो इसमें आपको 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल का आपको जो है वो एक डेप्थ कैमरा दिया गया है। तो गाइस यही जो है वो आपको पांच मेन डिफरेंस आपको इन दोनों स्मार्टफोन्स में देखने को मिलेंगे और प्राइस में आपको टू थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस है। तो यहाँ पे प्राइस अगर टू थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करते हैं तो यहाँ पे आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा कि आपको डिस्प्ले अच्छा मिलेगा एमोलेड के साथ, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलेगा जो बहुत ही बेहतरीन है गेमिंग के लिए। चिपसेट में भी आपको अपग्रेड देखने को मिलेगा तो चिपसेट का परफॉर्मेंस भी बढ़ जाता है। कैमरे में काफ़ी अच्छा जो है अपग्रेड देखने को मिलेगा, 64 मेगापिक्सल जो वीवो में है उसमें आपको Realme में 108 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा। तो ये चार मेन डिफरेंस आपको इन दोनों फोन्स में देखने को मिलेंगे। सो गाइज अगर आपको इन दोनों में से कोई एक फ़ोन परचेस करना है तो मेरा मानना यह है कि इन दोनों में से आप जो है एक एमोलेड डिस्प्ले के साथ जो वो Realme 10 Pro 5G को परचेस करें। सो गाइज अगर आपको मेरी ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो नीचे कमेंट करें, मैं आंसर ज़रूर दूंगा।